हेलो स्टूड़न वेल्कम बैक उम्मीद करतो है या पर सब लोग ठीक होगे ओलेडी चैप्टर नंबर वन के दो पार्ट हो चुके हैं मतलब चैप्टर नंबर वन की बात करूं तो फर्स जो इंट्रोडक्शन अपने डिसकस किया था और उससे पहले मेंने तो जो पार्ट ब कंसेप्ट एंड फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट डिसकस किया था आई होप तुम लोग को समझ में आया रहेगा कुछ भी डाउट हो तो बिंदा इस कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो आज जो डिसकस करेंगे सिक्स एम्स डिसकस करेंगे मैनेजमेंट के मदब कोन से छे इंपोर पार्केट चीए तो वो सब चीजे आज के सेशन में आपन डिसकस करेंगे तो आज के सेशन में दो चीजा आपन डिसकस करने वाले है एक होगा 6 M of Management और सेकेंड होगा नीड फॉर मैनेजमेंट इन बीजनेस ओर्गनाजिशन एंड नोन बीजनेस ओर्गनाजिशन ठीक है चलो लेस्स टार्ट सेशन और यह सब चीजे अल्यडी डिसकस कर लिया है प्लीज वह वाला वीडियो जरूर देख लेना और कुछ भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में प्लीक देना ठीक है चलो लेस्स टार्ट वीड़ी सिक्सम्स को देरा आर शिक्स एम ओफ मैनेजमेंट मैन मनी मटेरियल मैटर मशीन्स एंड मार्केट मतलब यह छे एम बहुत ज्यादा जरूरी है मैनेजमेंट को करने के लिए अधर्वाइस एक भी मैनेजमेंट मतलब एक मतलब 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 होता है और कॉंपोनेंट्स ऑफ मैनेजमेंट एफेक्टिव एफिशेंट यूज ओफ इस एलिमेंट ब्रिंग सक्सेश टूद ऑर्गिनाजमेंट अगर यह सभी एलिमेंट्स को आप एक साथ करोगे तो जो सक्सेश जो मैंने तुमनों को बोला कि जो गोल है जो अबजेक्टिव हो क्या होगा अचीव होगा वन्स अगेंड रिपीट करें कॉंसाइट सिक्समें मैन मनी मटिरियाल मैथड मशीन्स एंड मार्केट लेस्ट सी इन डिटेल्स फर्स्ट मैन अभी देखो कोई भी ओर्गनाज़शन हो छोटी ओर्गनाज़शन दो एंप्लोई की जरूरत होती है विदाउट एंप्लोई आपका बीजनस रणी नहीं हो सकता और वन सगेंड तुम लोग को बता देता हो इट्स यूमन रिसुर्स अपके वह होगे जो इट्स काइंड ओफ असेट्स होगे चितना जाधा आप उस पे इन्वेस्ट करोगे उतना जाधा वो रिटन में देगा आपको जैसे कि अपन बहुत सारे जगह पर देखते हैं रिलाइंस के अंदर 40 साल से एंप्लोई से पचास साल से एंप्लोई से क्योंकि लोग ने उस पे क्या किया है इन्वेस्ट मेंट किया है आप बोलते हो कि मशीनरी मेरी असेट्स है एंप्लाइण बिल्दिंग्स होगे तो मैन मतलब यूमन रिस ए यूपकी क्या ओगी असेट्स होगी मेन इन एन अ ठीक है talented and efficient human resources are asset of the organization जैस्ट में तुम लोग को भी बोला कि human resources जैसे आप plant and machinery बोलते हो कि वह मेरी assets से same kind of human resources भी आपकी क्या होगी एक टाइप के क्या होगी assets होगी जितना जित्ना ज्यादा आप укs करो गिह उतना ज्याद आपको皆さん अग बाई में consider managing human resources in conteúdo इंक्लूडींग फंक्शन सच ऐगे डिळिक्रूटमेंट्र के अंदर की स्टाफिंग मिलिंग के व्हट होता है स्टाफिंग करना है कि आपको रिक्रूट करना है अपोंट करना है और इसको डेने प्रफर्मोंस प्रेजल हो गया प्रोमोशन करवाना मौसकर अगर पर्फर्मोंस अच्छा हो रहा है तो तो अगर मुझे एक टम में बोलना है तो इसको मैं क्या बोलूगा स्टाफिंग फंक्शन बोलूगा तो पहला एम क्लियर है लेस्ट स्टार्ट विद्ट सेकर्ड एम जो होगा आपका पैसा मनी अफ्कॉस देखो मनी एक ऐसा चीज है कि जब तर अप जैसे कि यूमन बिंग की ब बंद हो जाएगे तो मनी आप बोल सकतो हो एक टाप का बैकबॉन है किसी कोई भी ओर्गनाशन छोटी हो या बढ़ी हो तो मनी रिफर्श तो दो फंड इन बिजस ओर्गनाशन बिजस ओर्गनाशन शूल भी कंटिन्यूस अबाउट मैनेजिंग दर फंड सॉर्य एर रिप looks ृप लिफीर के सोथोन मैनेजिंगंग Pan scholar又 कोई अगर आप मैंजर की पोजिशन पर हो तो आपकी ये चार काम होगे मतलब आपको फॉपस के राखना जो बच्छी लोग स्पीच पढगा थ हुआו में उसको मालूम होगा कि fix capital क्या होता है वो capital होता है जो कंपनी को fix assets के लिए चीए working capital वो capital होता है जो day to day affairs के लिए capital की requirement होती हो उसको working capital बोलोगे managing source of fund कहा कहा से पैसा लाओगे source of fund का मतलब होता है कहा कहा से company पैसा उठाईगी और एक बाद पैसा आ जाने के बाद organization में वो कहा कहा उसका application करोगे इस नदिंग बड़ application of fund तो दिजाद नदिंग बड़ आप managing the finance generally financial manager का यह रोल होता है finance manage करने का next आ जाता है material of course once again अगर आपका goods का business है manufacturing का business है तो आपको of course इसकी जरुवत होगे चलो मैं बात करो तो service industry आपके तो यह जरुवत नहीं भी हो सकती है बट अगर आपको goods का business है आप सपोस की for example पैनी बना रहे हो या तो सबसे आपको material की requirement now there are raw material component and supplies needed for the production process most of the manufacturing organization located their plant near the availability of the raw material so as to save their production cost अभी यह क्या लिका चनली क्या करते है कि जो production industry होती है ना वो और्गनाईसे सोस्ती है कि अगर जो मेरे nearby area में ही अगर मुझे रोव मेटिरे मिल जाए तो अच्छा है क्योंकि मेरा production cost जो transport cost बोल सकते हो वो क्या कर सकता हो में cut कर सकता हो जो अगर आपको profitability में convert करना है तो आप बहुत सारे एंगल को सोचोगे कहां कहां से आप कट कर सकते हो अपने cost को वो क्या करोगे find out करोगे तो management must be ensure that adequate quantity of materials and goods quality of materials should be used कोई भी organization हो वो तो यह चाहिए कि जो मुझे quality मिल रही है वो अच्छी सी हो और जितनी quantity मुझे चाहिए उतनी मुझे अवेलेबल हो मतलब ना compromise in quality ना compromise in quantity the material should be supplied at a right time so that the production process does not be interrupted मतलब क्या बोला है कि जब भी आपको raw material के demand है आपने supplier को call किया कि मुझे मेरे मुझे मेरे go down में या तो factory में पहुचा दे material पहुचा दे मतलब राइट टाइम पे material होना जरूर यह देखो अगर एक certain time the quantity stock में रख सकते हो inventory में रख सकते हो but after certain time क्या होता है कि जैसे इसे demand आईगी वैसे आपको प्रोडक्शन बनाना पड़ेगा तो जब जब भी प्रोडक्शन बना को तभी है तभी आपको raw material के ज़रूत पड़ेगी तो आपके supplier के साथ एच्छे से नहीं है तो उसकी पेटन होती है methods होती है तो organization में जरूरी नहीं कि आप पहले दस साल पहले जो method follow कर रहे तो same method आज भी follow कर रहें lots of changes in technologies as well and human means के skill के अंदर भी जितना ज्यादा आप technique easy रखोगे जितना ज्यादा आप technique को easily change कर सकते हो इतना ज्यादा अच्छा है organization के लिए और सब्सक्राइब करो कि आप ऐसी टेक्निक यूज करो जहाँ पर आपका कॉस्ट क्या हो कम हो तो let's see method method is a certain set of pattern of doing a particular task it is an art of doing right thing in a right way it involves a set of guidance and instruction of course अगर सब्सक्राइब कोई experience बना रहेगा organization के अंदर वो एक चीज सब्सक्राइब मारकर पाच मिट में बना के ready कर दे रहा है और कोई fresher रहेगा उसको मेभी 10 मिट भी लग सकता है 15 मिट भी लग सकता है तो कहाना का यह जो 10 से 15 मिट का मतलब मार्जिन जो बढ़ रहा हूं टाइम में तो कहाना का उसके काना उसके रिजन से कॉस्ट भी क्या हो जाता है जनरली बढ़ जाता है तो आपको प्रोपर आपको क्या करना अपने जुनियर को गाइड करना है कि कुण सा राइट वे राइट मेटर तो क्या कर सकता है चूज कर सकता है कि ताकि तेरा कौस्ट भी करम हो और प्रोड़क्टिवीटी भी अच्छे से निकल के आए मेथट्स इन अमेनजमेंट इंक्लूदिंग अप्रोपर गाइडेंस मिलता है अपने सीनियर से तो आपको प्रोड़क्टिवीट भी निकलोगे प्लस एफिशेंटल मतब तर इस नो कंप्रोमाइज इंट कॉली टे do司से ने ने क्वेड आपके बिच्वीट के लिए अपके लिए है अलीग सोटा है तो लेक्सी सी मश्री ने आपके लिए वंसाइड केयन अल्मॉपार्य। है इतना तो मालूम है यह इंहांस जा मैनुफेक्ट्रिंग प्रोसेस एंड रिजल्ट इन हेविंग अ कॉम्पिटिटिव एडवांटेज इन अ मार्केड अगर जब सपोज कि फॉर एक्जामपल आपके पास लेटेस्ट टेक्नोलोजी यह लेटेस्ट मशिनरी और वह मशिनर इन रिजल्ट इन स्मूथ फ्लोव ऑप्रेशन इन डवीजल अफकोस्ट देख आपको मशिनरी तो इसको मेंटेन भी प्रोपर करके रखना है सर्वीज चाहिए तो सर्वीज भी आपको देना है ताकि क्या हो कि आपके जबी भी जब आप प्रोडॉक्शन बना रहे हो तब कोई इंटरप्रेशन ना हो मतलब डिस्टरबंस ना हो तो प्रॉपर स्मूथ फंक्शन हो इसलिए आपको क्या करके रखना है हम्मेशा वेल मेंटेन रखना है अपनी मशिनरी को मैनेजर नीट टू कंसीडर दो फॉलिंग इंपॉर्टन एक्सपेक्ट रिलेटेटेट दू मंशिन्स लेट सीफर्च क्या लिगा है फर्फ्टेश ऑफ सेकें अनन माशिनरी और न्यू वट पहले तो आपको यूज इन बोलता कि यूज मशिनरी ऊपर इतनी इफेक्टिव नहीं पह सकती है बट न्यूव न में चांसिज क्या होता है आपके प्रोड़क्शन रुकने तो आपको हमेशा इसकी तरफ जाना है अपको प्रोपरली मेंटेन करके रखना है जब भी सर्वीस की ज़रू होते हैं वह मशीनिकों के रहाना सर्वीस करना है और सेफ्टी ओफ वरकर्ड दूरिंग दे यूज ओफ मशीन एटेक्स अपन देखते कि बड़ी-बड़ी पहनना है तो मास पहनना है तो वो सब चीज़े क्या है जरूर यह और फॉलो भी करनी पड़ेगी सभी एंप्लोईस को और लास्ट है 6M के अंदर जो है मार्केट मार्केट एक बहुत इंपोर्टन चीज़ है बिकॉज विदाउट मार्केट वैदर आप सर्वीस इंदस्री इंपोर्टन एक्सपेक्ट ओफ मेनेजिंग बिजनस और्गनेशन शेंज मार्केटिंग इस अप्रोसेस अफ इंदिफाइं देश्टमर नीड्स एंड रिक्वार्मेंट सटिस्फाइं देम बाई डिजाइनिंग एंड डिलिवरिंग दर राइट प्रोडॉड्क देखो आ लगाया रहता है वहाँ पर अपने को फ्री में प्रोड़क्ट टेस्ट करवाते हैं मतलब इस बिस्किट्स हो गया कुछ भी चीज़ हो सकती है तो अपने को वो टेस्ट करने के बाद अपने को एक चीज़ पूछ से पहला एक्क्वेस्टन उन्लों को क्या होता है सर कैसा ल लगाते हैं उन लोग सेम डेपे उन लोग बहुत सारे मॉल में स्टॉल लगाते हैं बाद में सब डेटा कलेक्ट करने के बाद वो रिसेच इंड डेवलोप्मेंट सेंटर में जाते हैं वहाँ पे उन लोग क्या करते हैं रिसेच इंड डेवलोप्मेंट सेंटर में जाते ह करने का यह best strategies है कि आप पहले customer को जानिये customer के want क्या है customer किससे satisfy हो सकता है तो आपको कोई क्या करना पड़ेगा नहीं strategies नहीं नहीं policies क्या करना पड़े कि लानी पड़ेगे yes it is undertaken to achieve the organizational objectives profit market shares at extra and to generate the customer satisfaction of course कोई भी organization हो आज मैं बात करूं रिलाइन स्टाटा सबसे well known company है और develop companies है वो सब तो उनका आज भी target यह है कि customer को क्या कर सकते है अपन satisfy कर सकते है ठीक है तो उन लोग हम्मेशन नहीं नहीं प्रोड़क में या तो changes ला सकते है या तो फिर for example existing product में कुछ ना कुछ का करते changes लाता है वन अफ जब भी में विस्कीट नहीं भी मिली तो पालेजी आपको मिल जाएगे पर उन लोग में पालेजी में कोई changes नहीं लाके उन लोग में नहीं नहीं वेराइटीज में जैसे कि पालेजी गोल्ड हो गया बहुत और बहुत सारे क्रिम वाले बिस्किट के अंदर भी क्या किया प्रोडक्त को क्या क्या लॉपने पड़ेगा, उनको मालूम है कि अगर ये competitive market में रहना है तो आपको अगर existing product में, existing जो PARนะคะ है उसमें अगर change नहीं ला सकते हो तो नया प्रोडक्त को क्या करना पड़ेगा? Hello तो इस आधा टोटल सिक से एंज लोग को क्लियर है कुछ भी डाउट हो तो इन्दस कमेट सेक्षिन में लिग देना आज का लास्ट क्वेश्चन होगा यह लेक्टर का जो होगा नीड फॉर इन बिजनस और गनेशन का जरूत नीड का मतलब क्या जरूत है इसा नहीं कि मैनेजमेंट वर्ड पहले मना तुम लोग को बोला कि मैनेजमेंट नॉट ओली इन बीजनस में यूज होता है वो नॉन बीजन में आपको किदर पिकनिक पे जाना तो आप पहले क्या करते हो प्ला मेनेजमेंट करते हो कि भाइव ये और जाएगे कि आइभ ऐसे डाये तो चेसे बहुत प्लेंक करते हो इसके बाद अपन करने के बाद ऑपन क्या करते है तो यह ये चोटा सा एक्जामिल लिया जैसे फिक निक उसमें भी अपन क्या करते हैं? तो वो बिसनस से रिलेटेट है? नहीं, वो नॉन बिसनस से रिलेटेट है, मतलब आपके और मेरे परसनल लाइफ के साथ, तो मैनेजमेंट है कि जो मैनेजमेंट परसनल लाइफ से भी जूड़ा हुआ हुआ है और नॉन परसनल लाइफ से भी जूड अब आउट इसमेंज देट दो वर्यस डेवलोप्मेंट देट है वेट टेकन प्लेस इन द वर्ल इस ड्यू तो द एफेक्टिव मैनेजमेंट आज अपन देखते कि बहुत सरी कंट्री अंडर डेवलोपे शर्तन कंट्री डेवलोप पिंग के तरफ है और शर्तन अल्री चलो वो कंट्री के बात करो उसको छोड़ो मैनेजमेंट की लेके बात करो और गनेशन को लेके बात करूं उनका भी यह टार्गेट होता कि अपना जितना ज्यादा इफेक्टिव मैनेजमेंट होगा उत्तना ज्यादा बेनिफिट है कंपनी के लिए ताकि कंपनी का जो गो management is needed in a business organization as well as a non-business organization the main aim of business organization is to earn profit सबस्वी बीजनेस सभी छोटे बीजनेस की बात करो बड़े बीजनेस की बात करो सभी का एक ही टार करोड़ा तो अन प्रॉफिट on the other hand there are a non-business organization who main aim to serve the society for example charitable trust social club consumer association अटेक्शन बहुत सारे organization होता है जिसका main motor profit का नहीं होता होता है to serve the people मतलब उनको service देना जैसे के अपन बोल देना बहुत सारे charitable trust उनका motor profit का नहीं होता है उनका motor simple होता है to serve the people मतलब उनको क्या करना service देना whether the business organization or non-business organization there is a need for management the need for and importance of management can be stated as follow पहला यह innovations आपको organization के अंदर क्या करना innovation लाना है मतलब management के अंदर as a manager के responsibility होगी कि आपको नहीं नहीं changes लाने पड़ेगा अधर्वाइस employee क्या हो जाएगा बोर हो जाएगा management facility innovations in the organization nowadays it is an essentially to generate new ideas new product new technology at extra innovations helps to gain competitive advantage in today's competitive business world other market में competition आपको करना है मतलब competition में टिका रहना है तो आपके strategies आपकी policies आपकी techniques के अंदर क्या होना अच्छे चेंजिस लाना पड़ रहेगा मतलब according to market environment आपको क्या करना पड़ेगा अपने आपको change करना पड़ेगा one of the example one second मेरे माइंड में आ जाता जब भी innovation का था Nokia सबने सुना रहेगा Nokia is one of the example जहां पे customer को market को चाहिए था Android में वो टाइम की बात कर रहा हूं जिस टाइम पे नोक्या आउट ओफ मार्केट चला गया because of the one reason customer को चीए था Android वो भाई ने बना दिया Windows customer ने रातो रात उसको क्या कर दिया टाटा बाई-बाई कर दिया मदब आज की दिन पर अपन नोक्या का वो नाम नहीं सुने मदब एक टाइम पे टेलिक कम्यूनिकेशन सेक्टर के अगर मैं बात करूं चाहां पर नोक्या सबसेट टॉप ब्राइंट ही आज देख रहा हूं नोक्या दूर्दू तो कहां पर भी क्या होता है कोई भी कंपनी चाहेगी कि हम लोग का ओर पिर टाइम क्या हो गुडवील मार्केट में नाम हो मैनेजमेंट अने बल्द ऑर्गनाइश्टून टू एनास्ट कॉर्परेट इमेज इफेक्टिव मैनेजमेंट इस रिक्वाइड टू ब्रिंग दा इंप्रूमें जो कॉडव तो सब लोग यहीं चाहेगा कि ब्लूचिप कमनी में मैं इन्वेस्ट कर दूँ नतिंग बर रिलाइस हो गया टाटा होगा कि जहां पे डूबने के चांसिस क्या है काम है आपको टीमवक चीए मतलब सभी को एक साथ मिलके काम करना है management develop team spirit in an organization it is a teamwork that brings success to the organization there is a need for a teamwork among the employees and the departments in the organization मतलब department देखो organization को बहुत सारे department होते हैं सभी department को मिल जूल के काम करना है वेदर production department हो sales department हो purchase department हो manufacturing department हो marketing department सभी department को एक साथ काम करना है क्योंकि वो सब एक ही रूफ में काम कर रहे है जो organization का है मतलब सभी का एक ही motto होना चीए सभी का एक ही goal होना चीए जो organization का goal हो ठीक है optimum utilization of resources fourth point क्या बोलता है optimum use of resources आपके वाद जो भी resources देखो resources दो type क्यों हो सकते हैं एक होता है human और एक होता है non-human दोनों resources को आपको क्या करना है प्रोपर यूटिलाइज करना है नहीं बट optimum use of resources in the organization effective management helps to reduce wastage of resources to greater extent optimum use of resources bring good result to the organization the fifth point motivations of course अगर आपको अपने employees को motivate रखना है तो दो ही वे फाइनेशली या तो नोन फाइनेशली मतलब जादा बोनस देओ और नोन फाइनेशली मतलब फॉरन पिकनिक देओ खूश हो जाएगा तो management facilitated motivate of the employees in the organization by providing incentives incentives मतलब बोनस additional salaries and all motivated employee work with the applications and dedication the dedications on the part of motivated workforce bring the higher efficiency in the organization अगर आपका employees जितना जादा motivated होगा उतना जादा काम निकाल के देगा जितना में जाएश तेम लोगो यही बोला कि employee human resources is kind of आपकी asset है जितना जादा उस पर खर्चा करो जितना जादा आप इन्वेस्ट करेंगे वह उतना ही जादा आपको रिटन में आके देगा six point reductions in wastage मतलब आपको बस जो भी resources है उसका क्या करना है maximum utilization करना वेस्टेज क्या करना है कम करना है management ensure reduction of wastage in organizations nowadays reduction in wastage is a vital to any organization reduction in wastage generate higher productivity in a organization अगर आप जितना ज्यादा वेस्टेज कम करोगे उतना ज्यादा reduction in abstentism proper management facilitated reduction of abstentism in the organization abstentism take place when employee remains absent without the prior permission abstentism create a several problem in an organization देखो अगर आपका स्टाफ रेगुलर आ रहा है तो इतना दिक्कत नहीं होगी सपोज कि बहुत तैम होता है कि organization में प्रोपर सपोज कि तीन जन की टीम है छोटा सी तीन जन में अगर जिस दिन दो employees absent हो गए ना तो वह एक एंप्लोई पर ज्यादा बर्डन आ जाता है उसके साथ boss पर भी बर्डन आ जाता है तो आप पहले ही क्या कर दो as a employee आप अपने boss को बता दो कि यह दिन से यह दिन में चुटी हूँ तो boss senior क्या हो वह चीज के लिए प्लानों वैलिन प्लानों कि वह बंदा नहीं आने वाला मेरा एंप्लोई तो मैं उसके अकोडिंग ली क्या करो काम को क्या करो तो मैनेज कर लेता हो यह और अपने क्लाइंट से भी क्या कर सकते हैं टाइम मांग सकते हैं अगर सडनली आपने डाल दिया सुबह तो वह पूरे दिन का जो रूटीन होता हो क्या होता है कहाना का effect हो सकता है नेक्स्ट है रिडक्शन इन लेबर टॉन ओवर यह भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन है मतलब आप अपने और्गनेशन में यह चीज नहीं चाहोगे चितना ज़्यादा लेबर टॉन बढ़ेगा उतना क्रियेट होगा और्गनेशन करना चितना लेबर टॉन और कम गाम होगे ऊतना ज़यादा अच्छा है ग्र Oh करने किलिए अगर हर दो दिन पर मेंप्लो के तरफ सोच रहें तो आप जा पाएगी because उसका जो employee है उसका turnover है मतब जो changes है और employees का stable है वो क्या करना है maintain नहीं कर पाओ गया ठीक है तो management helps to reduce the labor turnover in an organization employee turnover take place when some employee leave the organization and other joint in their place frequent labor turnover increasing the selection and training cost देखो यहाँ पर clearly बोला है कि जितना ज्यादा आप इंटर्वीव लोगे जितना ज्यादा आप employee को change करोगे कहा ना का selections and training का cost का बढ़ेगा और इच्छा नोट गूट साइग इस बैड साइन फॉर दॉर्गनाईशन नेक्स्टेम नाइंथ पॉइंट क्या लेका है लेट सी हायर एफिशन्सी मैं तो मुलों को जैस्ट बोला कि हायर एफिशन्स से तभी निकलेगे जब भी आप का कर सकतो को काम करके optimum utilization of resources करोगे तभी management is required to generate higher efficiency in the organization efficiency is a relation between returns and cost the more the return at a same cost or at a lower cost then the organization is said to be more efficient मतलब आप कम खर्चे में ज्यादा profit कमा रहे हो या तो ज्यादा प्रोडक्त निकाल रहे हो या तो इतना आपने टार्गेट कहा था इतना खर्चा लगना चीए उतना ही लग रहा है तो अच्छी बात है मतलब company is efficient बट जो expectations से ज्यादा अगर cost लग रहा है खर्चा लग रहा है तो company में कहा ना कहा efficiency की क्या है problem से company को उसमें क्या करना है काम करना है और वो problems को क्या करना है solution find out करना है कि ताकि आप maximum अगर मैं resources के बात करो तो बहुत सारे resources हो सकता है non human और human भी अभी non human की बात करो तो पैसा हो गया क्या आपको पैसे को proper utilization करना है time हो गया time का भी proper utilization करना तो यह सब चीज़े आपको क्या करने पड़ेगी त्यान में रखनी पड़ेगी और control करनी पड़ेगी नेक्स्ट एन पॉइंट बेटर relations of course आपको इस बिजनस और आपको सभी के साथ अच्छे से relation मेंटेन करके रखना है वेदर इस अप्लायर हो वेदर इस अकस्टमर हो वेदर इस अइंवेस्टर हो वेदर इस अगवर्मेंट हो अपको अगर आप मार्केट में उत्रेओ बिजनस को लेको तो आपको सभी के साथ relation क्या होने चीज़े अच्छे होने जरूरी है और of course employees के दाथ तो जरूरी है अगर ओर्गनाज़ेंगें अंदर प्रोपर मैनेजमेंट है तो आप क्या कर सकतो प्रोपरली क्या कर सकतो रिलेशन जो है डिपाटमेंट के अंदर क्या कर सकतो प्रोपर मेंटरिंग कर सकते हो गूड रिलेशन्स जनरेट टीमवर्क and bring success to the organization ठीक है चाला next point encourages initiative क्या लिका इसके अनल लेट से professional manager follow the principle of encouraging initiative they encourage their subordinate to show their initiative to come out with the suggestions and actions that will not only help the organization to grow and expand but also enable the subordinate to fulfill their career aspirations sir यह क्या बोल दिया आप इस बिजनस अगर आप चला रहे हो as a leader as a senior आप एना एक बार अपने छोटे लेवल पर है जो लोवर लेवल पर उनको पूछो कि हम लोग यह सोच रहें आपका क्या idea अगर आप पूछोगे ना उनको तो वह बहुत अच्छे अच्छे idea देगे विको सबका माइन एक तरक क्या नहीं दोड़ता है सब अपने अपने हिसाब से क्या करते हैं सोचते और सब अपने हिसाब से क्या करते हैं इमेजीनेशन करते हैं तो अगर उसके idea लोग है और कहा ना का वह आइडिया आपको business को हिट कर गया तो कहा ना का success company जो ग्रो करने के चांसे से वह डबल हो जाते हैं तो क्यूंकि एक ही idea आइडिया आइडिया आपके पास चीए जो company को success करना है आपको और मार्केट में नाम करना है तो हमेशा आपने जो सबोडिनेट है अपने जूनियर है उससे क्या करो आप हमेशा idea लोग इसका दोनों बैदो सब्सक्राइब हो तब यह सब चीज़े बहुत ज़्यादा जरूरी है देखो एक चोटा सा gesture हो गया मतलब आपने चोटी सी चीज खाली लोग को बोल रहा कि आपके क्या idea इस पे तो लोग को भी फील होगा कि नहीं हम लोग कभी करिया थोड़ा डेवलप हो सकते हम लोग ज लो 12.5 फैसिलिटेड ग्रोथ एन एक्सपंशन अफ्कॉर्स अगरा प्रोपर मैनेजमेंट करोगे तो जैसे कि मैं बोला कंपनी प्रोफिट में होगी प्रोफिट में भी तो ग्रोथ एन एक्सपंशन होगा मतलब बहुत जगा ब्रांची सोपन हो जाएगी यास सब्सक्राइब दोनों का इंप्रोफिशन उतना है मतलब टॉप लेवल वाला मैनेजमेंट मतलब सीनियर यह नहीं सोचेगा मेरे बलबूद्य पर कंपनी चल रही है सब्सक्राइब बलबूद्य पर कंपनी चल ले दोनों का इक्वल इंपोर्टंट है चितना ज्यादा इन लोग सिंक में काम करेंगे उतना ज्यादा फाइदा किसको होगा और्गनेशन को होगा क्वाइड आपे रिगार्स आएगा स्पेलिंगे रहल है नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है इसके अंदर जो होगा क्वालिटी आफ वर्कर्स लाइफ मॉडर्न मेनेजमेंट शेर्स द फ्रूट अफ प्रोड़क्तिविटी एन एफिशेंसी विद वर्कर वर्कर आर प्रोवाइड नोट ओली विद गूर्किंग कंडिशन बट दे आर अल्सों रिवोड़ेड मोनिटरिली एन नोन मोनिटरिली एन एसस दियार क्वालिटी आफ लाइफ एन अभी यह क्या बोला है क्या आप अगर वर्कर की क्वालिटी लाइफ इंप्रूव करना है मतलब बॉटम अब देने बोले तो स्टांडर ओफ लिविंग अगर आप उसकी इंक्रीस करना है तो आपको उसको पैसे से या तो ने विदाउट पैसे से क्या करना आप बीजनस मैनेजमेंट इन दा ओर्गनेशन उमीद करता हो कि आपको यहां पर समझ में आ रहेगा कुछ भी डाउट हो तो बिंदास कमें सेक्शन में लिग देना नेक्स लेक्ट्स में अपन डिसकस करेंगे फंक्शनस ओप मैनेजमेंट सो प्लीज टिल टाम चैनल के ल झाल